Hi friends, Hindi recorded channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कक्षा नवी की हिंदी की पुस्तक स्पर्श भाग एक के काव्यखंड के पाठ दस से ली गई एक फूल की चाह कविता के कवि सिया राम शरण गुप्त जी हैं। जो ये कविता है वो अछूत समस्या पर आधारित कविता है। इसमें मरने की कगार पर पहुँची एक अछूत कन्या के मन में यह इच्छा जागी कि काश देवी के चरणों से एक फूल कोई उसे लाकर दे दे। पिता ने बेटी की इस इच्छा को पूरा करने का बेड़ा भी उठाया और मंदिर से प्रसाद का फूल लाते समय वो पकड़े जाते हैं और अदालत भी मंदिर को अपवित्र करने तथा देवी का अपमान करने के जुर्म में उसे सात दिन का कारावास देती है। और इसी बीच होता क्या है, उनकी पुत्री की मृत्यु हो जाती है और उसका अंतिम संस्कार भी कर दिया जाता है। इस प्रकार अछूतों के मंदिर में प्रवेश, उच्च वर्ग द्वारा निम्न वर्ग पर किया गया अन्याय, एक पिता पुत्री का अंतिम मिलन ना होने, हो पाने की वेदना इस कविता में कवि ने चित्रित की है। तो आज के अध्याय में हम एक फूल की चाह कविता के कुछ काव्यांशों की व्याख्या पर चर्चा करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना आज का अध्याय और जानते हैं आज का एक फूल की चाह कविता का पहला काव्यांश। उद्वेलित कर अश्रु राशियाँ, हृदय चिताएँ धधकाकर, महामारी प्रचंड हो फैल रही थी इधर उधर, क्षीण कंठ मृत वत्साओं का करुण रुदन दुर्दांत नितांत, भरे हुए था निज कृष्ण रव में हाहाकार अपार अशांत। चलिए दोस्तों, पहले हम इसका प्रसंग जान लेते हैं कविता का, जो अभी हमने काव्यांश पढ़ा है। हिंदी साहित्य के विख्यात रचनाकार सियाराम शरण गुप्त द्वारा रचित एक फूल की चाह कविता से लिया गया है, जिसमें उन्होंने एक ऐसे पिता की व्यथा का वर्णन किया है जिसकी बेटी महामारी का शिकार हो जाती है और पिता से प्रसाद के रूप में देवी का फूल मांगती है, लेकिन अछूत होने के कारण उस लड़की की अंतिम इच्छा पूरी नहीं हो पाती है और उसकी इसी व्यथा का चित्रण कवि ने अपनी इस कविता में किया है। चलिए दोस्तों, इस काव्यांश की व्याख्या को जानते हैं। ये जो अभी हमने पंक्तियां पढ़ी, यह एक फूल की चाह कविता से अवतरित है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं कि लोगों के अंदर एक भयानक महामारी का डर समाया हुआ था, क्योंकि जो ये महामारी थी इसने मासूम बच्चों को अपनी चपेट में ले लिया था और इस महामारी से जिन माँ-बाप ने अपने बच्चों को खो दिया था उनके आंसू थम ही नहीं रहे थे और निरंतर रोते रोते उनकी आवाज़ कमज़ोर पड़ चुकी थी। परंतु फिर भी कहीं ना कहीं उस कमज़ोर या करुणा से भरे स्वर में भी अपार अशांति फैलाने वाला हाहाकार मचा हुआ था। यानी कि महामारी की वजह से मासूम बच्चे मर रहे थे और उनके माँ बाप 24 घंटे हाहाकार कर रहे थे। बड़ी ही वेदना है दोस्तों इस कविता में। अब इसके दूसरे काव्यांश को पढ़ते हैं। बहुत रोकता था सुखिया को, ना जा खेलने को बाहर, नहीं खेलना रुकता उसका, नहीं ठहरती वह पल भर। मेरा हृदय कांप उठता था, बाहर गई निहार उसे, यही मानता था कि बचा लूं किसी भांति इस बार उसे। इसमें कवि ने उस सुखिया जो बच्ची है उसके बाप के हृदय की वेदना बताई है कि किस प्रकार वो अपनी बेटी को बाहर जाने से रोकता था। वो कहते हैं कि सुखिया के पिता अपनी पुत्री सुखिया को घर से बाहर खेलने जाने से मना करते थे महामारी के डर से, लेकिन जो वो बच्ची थी वो हटी प्रवृत्ति अपनाकर बाहर खेलने चली ही जाती थी और जो उसका पिता था उसका हृदय उसको बाहर खेलते हुए कांप जाता था। उसे लगता था कि कहीं महामारी उसकी बच्ची को ना घेर ले, इसलिए वो इसी सोच में रहते थे कि वो किसी भी प्रकार अपनी पुत्री को इस महामारी के प्रकोप से बचा लें। चलिए दोस्तों, अब हम इसके तीसरे काव्यांश को पढ़ते हैं। भीतर जो डर रहा छिपाए, हाय वही बाहर आया। एक दिवस सुखिया के तनु को ताप तप्त मैंने पाया। ज्वर में विह्वल हो बोली वह, क्या जानूं किस डर से डर, मुझको देवी के प्रसाद का एक फूल ही दो लाकर। अब बाप 24 घंटे जिस डर से डरा हुआ था उसका डर वो सच्चा हो गया और उसकी बेटी को बुखार हो गया। उसी को कवि ने इस कवि इस काव्यांश के माध्यम से बताया है कि सुखिया के पिता के मन में जो डर छुपा था दरअसल वही सच हुआ और एक दिन सुखिया बुखार से तप रही थी। तेज बुखार से विचलित होकर वह बोली, उसे किसी बात का भय नहीं है। तत्पश्चात सुखिया अपने पिता से कहती है कि उसे कोई डर नहीं रहेगा यदि उसे माँ के चरणों का एक फूल मिल जाए। देवी माँ के प्रसाद का एक फूल ही लाकर दे दें ताकि वह ठीक हो जाए। उस बच्चे को बड़ा विश्वास था कि यदि उसे देवी माँ के मंदिर का एक फूल मिल जाएगा तो वह ठीक हो जाएगी। इसी विश्वास के सहारे वो इस महामारी से अपने पीड़ित होने के बाद भी नहीं डर रही थी। दोस्तों, अब हम इसके चौथे काव्यांश को पढ़ते हैं। क्रमशः कंठक्षीण हो आया, शिथिल हुए अवयव सारे, बैठा था नव नव उपाय की चिंता में मैं मन मारे। जान सका ना प्रभात सजग से हुई अलस कब दोपहरी, स्वर्ण धनों में कब रवि डूबा, कब हुई संध्या गहरी। मतलब बेटी के ज्वर से वो इतना पीड़ित हो गया कि उसे यही यही नहीं मालूम कि कब सुबह हुई, कब शाम हुई, कब रात, उसे कुछ होश ही नहीं था। वो इतना दुखी हो गया था अपनी बेटी की बीमारी से।
इसमें कवि कह रहे हैं कि सुखिया का गला सूख गया था, गले से आवाज़ नहीं निकल रही थी, उसकी बेटी इतनी बीमार हो गई थी और शारीरिक रूप से वो कमज़ोर पड़ गई थी। और सिखिया, सुखिया के पिता इसी उम्मीद में नए नए उपाय उपाय कर रहे थे कि किसी तरह उसकी बेटी बच जाए, वो कोशिश में लगे हुए थे। फिर वो गहरी चिंता में मन मार के बैठ गए थे और वे ये भी ना जान सके कि कब सुबह हुई, कब आलस से भरी दोपहरी ढल गई और कब सुनहरे बादलों में सूर्य डूबा और कब संध्या हो गई, क्योंकि उन्हें तो दिन रात सिर्फ़ अपनी बेटी की चिंता लगी हुई थी। दोस्तों, आज का अंतिम काव्यांश पढ़ते हैं, फिर इसकी व्याख्या जानेंगे। सभी ओर दिखलाई दी बस अंधकार की ही छाया, छोटी सी बच्ची को ग्रसने कितना बड़ा तिमिर आया। ऊपर विस्तृत महाकाश में जलते से अंगारों से झुलसी सी जाती थी आँखें जगमग जागते तारों से। अब उस बच्ची का अंतिम समय आ रहा है तो उसकी क्या हालत हो रही है और किस किस तरह से पिता दुखी हो रहा है। चारों तरफ़ गहरा अंधकार ही छाया हुआ था, जिसे देखकर ऐसा प्रतीत हो रहा था कि वो मानो उसकी बच्ची को निगलने आ रहा है। इतना डर गया था उसका पिता। सुखिया के पिता को आकाश में जो तारे जगमगा रहे थे वो उन्हें ऐसे महसूस हो रहे थे जैसे उसमें से अंगारे निकल रहे हों। और तारों की चमक देखकर पिता की आँखें जो झुलस गई, मतलब उन्हें लगा कि अंगारे बरस रहे हैं क्योंकि उनकी बेटी मरणासन अवस्था में थी। क्योंकि पिता को रातों में नींद नहीं आती थी और वो चिंता में डूबे रहते थे और सारी रात तारे देखते रहते थे। तो दोस्तों, ये हमने जाना एक फूल की चाह कविता के पांच काव्यांशों की व्याख्या के विषय में। इसके आगे के और काव्यांशों की व्याख्या के विषय में हम अपने अगले अध्याय में चर्चा करेंगे। पर दोस्तों, उसको सुनने के लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, एक बात और, हिंदी भाषा से संबंधित कोई भी प्रश्न आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं शीघ्र ही उसका उत्तर देने की कोशिश करूंगी। धन्यवाद दोस्तों।